नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। नववर्ष के पहले दिन सोमवार को महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन के लिए देश भर से श्रद्धालु आए। आठ लाख दस हजार ने लिया दर्शन लाभ। येदियुरप्पा बोले, मैसूर के शिल्पकार की बनाई मूर्ति राम मंदिर में विराजेगी। मणिपुर में नए साल में भी हिंसा, तीन लोगों की गोली मारकर हत्या। मध्य प्रदेश के सीएम बोले, इंदौर से शुरू होगा पायलट प्रोजेक्ट। मध्य प्रदेश का नक्शा बदलेगा, जिले व संभागों की सीमाएं फिर तय होगी। जगन्नाथपुरी में फटी जींस निकर पहनकर प्रवेश नहीं। बांग्लादेश में नोबेल विजेता यूनुस को छह माह की सजा। नमो ऐप देश की प्रगति पर पीएम मोदी ने मांगी राय। मूसेवाला मर्डर का आरोपी गोल्डी बराड़ आतंकी घोषित। अयोध्या का फैसला जजों की सर्वसम्मति से हुआ। कॉलेजियम पर आरोप बेतुके। बैठकों की रिकॉर्डिंग संभव नहीं, सीजेआई ने कहा। सुनामी अलर्ट, साल के पहले ही दिन जापान थर्राया। सात दशमलव छह की तीव्रता वाला भूकंप, पांच घंटे में पचास से ज्यादा आफ्टर शॉक। इजराइल में नेतन्याहू की मुसीबत बढ़ी, कुछ पायलटों का उड़ान भरने से इनकार। भारत और पाकिस्तान ने अपने परमाणु प्रतिष्ठानों की सूची साझा की। वर्ल्ड रिकॉर्ड, गुजरात में नए साल का पचास हजार सूर्य नमस्कार से स्वागत। ब्राजील में समुद्र की देवी के साथ स्नान से नए साल में समृद्धि की कामना। इमरान का नामांकन चुनाव आयोग ने नैतिक आधार पर बता खारिज किया। मथुरा में देश के पहले कन्या सैनिक स्कूल संवित गुरुकुलम का वृंदावन में लोकार्पण। कर्नाटक में विवादित ढांचा ढाए जाने के बाद दंगों का आरोपी तीस साल बाद गिरफ्तार। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।